pregnancy planning जब आप शुरू करते हैं तो कुछ चीज़ें जो कॉमन लाइफ में आप कर रहे होते हैं उनसे आपको बचना होता है, लेकिन वो क्या है वो आपको नहीं पता। वो हम आज इस वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। बड़ी छोटी छोटी सी चीज़ें हैं लेकिन बड़ी कॉमन है, बट pregnancy planning में वो दिक्कत पहुंचाती हैं आपको। हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का YouTube saheli channel में। वीडियो को पूरा देखें, लास्ट में मैं हर वीडियो के लास्ट में आपके सवालों को कवर करती हूँ ताकि आपको जवाब भी दे सकूँ और आपसे बातचीत भी हो सके। और अगर आप pregnancy केयर की जानकारी चाहते हैं तो मुझे यूट्यूब मॉम पर भी फॉलो कर सकते हैं। pregnancy planning करने में कौन सी चीजें हार्मफुल हैं? N S A I D drugs। कई बार आपको सर दर्द होता है या पेट डिस्टर्ब हो जाता है या फिर कहीं पैर में दर्द हो रहा है, बैक में पेन हो गया है, बहुत देर काम करने से कंधे में, गर्दन में कुछ दर्द हो रहा है तो कुछ पेन किलर दवाएं ले ली, ऐसा होता होगा आपके साथ भी। लेकिन एक बहुत बड़ी स्टडी की गई कि ये जो ड्रग्स होती हैं N S A I D की कैटेगरी में जो आती हैं, तो क्या इन ड्रग्स को लेने से, जो कि जनरली बिना प्रेस्क्रिप्शन के ही लोग यूज कर लेते हैं मेडिकल से परचेस करके, ये जो ड्रग्स हैं ये आपके ओव्यूलेशन को डिस्टर्ब करती हैं, फर्टिलाइजेशन को डिस्टर्ब करती हैं और इम्प्लांटेशन को भी डिस्टर्ब कर देती हैं। तो अगर अक्सर आप लेते हैं तो इनको छोड़ दें। दूसरी इंपॉर्टेंट बात जिस पर भी काफ़ी लोगों ने स्टडी किया है, इसको समझा है और बताया है कि फ्रिक्वेंट आप टूर करते हैं, लॉन्ग ट्रेवल करते हैं, फ्रिक्वेंट टूर है, जॉब अगर ऐसी है किसी फीमेल की तो उसको बहुत ज़्यादा टूर करना पड़ता है, तो ऐसे में क्या होता है कि आपकी बॉडी की जो क्लॉक है वो थोड़ी सी डिस्टर्ब होती है और उसका असर आपके ब्रेन पर पड़ता है और उससे आपके हॉर्मोन्स जो हैं थोड़े से अपसेट होते हैं और इससे आपका मेंस्ट्रुअल साइकिल डिस्टर्ब हो जाता है, जिससे कि ओव्यूलेशन डिस्टर्ब होता है और pregnancy planning कठिन हो जाती है। तो अगर आप बार बार टूर पे रहते हैं, ज़्यादा आउटिंग होती है जिससे कि खान पान, दिनचर्या सब प्रभावित होती है, तो pregnancy planning के लिए एक स्टेबल इन्वायरमेंट आप बनाएं, तभी pregnancy प्लान करें। तीसरा इंपॉर्टेंट फैक्टर है जिसमें कि आपको बहुत ज़्यादा सोचना है, अरेंजमेंट करना है, वो है नाइट ड्यूटीज़। कई प्रोफेशन ऐसे हैं जैसे कि पुलिस की ड्यूटी है, आर्मी की ड्यूटीज़ होती हैं, मेडिकल में ड्यूटीज़ जो होती हैं मोस्टली नाइट शिफ्ट में भी होती हैं, वुमन करती हैं, लेकिन ऐसे में उनकी बायोलॉजिकल क्लॉक, जो शरीर की एक घड़ी है जिससे कि हार्मोन संतुलित होते हैं, शरीर की सारी गतिविधियां चलती हैं, वो डिस्टर्ब हो जाती है और इससे बॉडी पर फिजियोलॉजिकल और मेंटल स्ट्रेस बढ़ता है, स्लीप की क्वालिटी नहीं आ पाती और मेलाटोनिन का स्तर भी प्रभावित होता है, तो इससे भी आपकी fertility प्रभावित होती है। स्पेशली इन केसेस में conceive करना उतना मुश्किल नहीं है जितना कि उसको मेंटेन करना नौ महीने तक। मिसकैरेज का रिस्क बहुत ज़्यादा रहता है। तो अगर आप भी नाइट ड्यूटी करती हैं तो थोड़ा सा एडजस्टमेंट करें, अपने शिफ्ट को चेंज करें ताकि pregnancy planning सही से कर पाएँ और एक सुरक्षित डिलीवरी में ये आपको मिले। चौथा महत्वपूर्ण पॉइंट है केमिकल एक्सपोजर। कई बार आप ये समझेंगे कि केमिकल एक्सपोजर हमें तो नहीं है, केमिकल एक्सपोजर हम तो घर में रहते हैं, नॉर्मल अपनी दिनचर्या जीते हैं, लेकिन केमिकल एक्सपोजर आपको भी है। आपके घर में डिस्पोजल या फिर आप बाहर गए, आपने जूस लिया, शेक लिया, चाय लिया, कोई भी चीज़ ली, या फिर आप सुपरमार्केट गए, आपने कैंड कुछ फूड, जूसेस, कुछ ऐसी चीज़ें खरीदी, एडिबल आइटम्स खरीदे जो कैंड हैं, तो उसके थ्रू ढेर सारे केमिकल, जिसको कि ईडीसी का नाम दिया गया है, एंडोक्राइन डिसरप्टर्स होते हैं, वो आपके एंडोक्राइन यानी कि जो हार्मोन्स सिक्रेट करने वाली ग्लैंड्स हैं उनके फंक्शन को डिस्टर्ब करते हैं। डिस्पोजल, प्लास्टिक की बॉटल्स, प्लास्टिक के कंटेनर जिनको फ्रिज में खाना स्टोर करके हम रखते हैं, टिफिन कैरी करते हैं, नॉन स्टिक बर्तन, ये सारे केमिकल का एक्सपोजर देते हैं हमको। तो अगर आप भी infertility से परेशान हैं तो इन छोटे-छोटे लाइफस्टाइल फैक्टर्स को ठीक करना शुरू कर दें। आप जो क्रीम यूज करते हैं उसमें पैराबीन्स नहीं होने चाहिए। महिलाएं अक्सर नेल पेंट यूज करती हैं तो नेल पेंट एसीटोन बेस्ड होता है, वो भी प्रॉब्लम करता है, एंडोक्राइन ग्लैंड्स की फंक्शनिंग को डिस्टर्ब करता है। तो ये छोटी-छोटी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है जिसका आप पूरा ध्यान रखें अगर आप pregnancy प्लान कर रहे हैं। अब बारी आती है आपके सवाल की। आज का सवाल है कि सभी रिपोर्ट्स नॉर्मल हैं, सारे टेस्ट करवा लिए, ट्यूब का टेस्ट भी हो गया, नॉर्मल है ऑल रिपोर्ट्स, फिर भी कंसीव नहीं हो रहा, वन ईयर हो गए हैं ट्राई करते हुए। तो फ्रेंड्स, अगर आपके साथ भी ऐसी प्रॉब्लम है कि सारे रिपोर्ट्स नॉर्मल हैं, एक साल हो गया है ट्राई करते हुए, तो सबसे पहले आप इंट्रोस्पेक्ट करें, देखें पिछले एक या दो दिन में कि आप खान पान किस समय खाते हैं, किस तरीके का खाना खाते हैं, क्या आप फिजिकली एक्टिव हैं, आपका वेट कैसा है, क्या आप प्रीनेटल विटामिन्स ले रहे हैं या नहीं। सप्लीमेंट, डाइट और एक्सरसाइज ये अगर सही है तो कंसीव होगा, egg quality भी ठीक रहेगी और कंसीव होने में प्रॉब्लम नहीं आएगी। दूसरा सवाल है कि पीएमएस एंड infertility के लिए क्या करना चाहिए, पाँच साल से infertility फेस कर रही हूँ। तो पीएमएस के लिए मैंने कई फॉर्मूलाज बताए हैं जिसमें से जो भी आपको पसंद आता है, ईजी लगता है, उसको फॉलो कर सकते हैं। Chamomile tea, evening primrose oil use कर सकते हैं। आयुर्वेदिक फॉर्मूला भी लेटेस्ट मैंने शेयर किया है चतुर्बीज चूर्ण का, तो आप इनको फॉलो करें, डेफिनेटली पीएमएस में आराम मिलेगा। आशा करती हूँ ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। लाइक का बटन जरूर दबा दीजिए और चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। Thanks for watching.